Hello everyone, welcome to my channel. जब भी हम मार्केट में Chole Bhuture खाने जाते हैं ना, तो हमारे दिमाग में यही आता है कि इनके भटूरे इतने फूले फूले कैसे बनते हैं। आज मैं उसी की रेसिपी लेकर आई हूँ। भटूरे एकदम फूले फूले बनेंगे और एकदम मतलब कि गुब्बारे की तरह फूले फूले। और उसके बाद जब आप भटूरे को तोड़ेंगे तो अंदर से जब भी आप बाहर खाने जाएंगे ना, तो एक चीज़ चेक करिएगा, अंदर से ऐसा ही जालीदार बना होता है। तो हमारे दिमाग में हमेशा ऐसे क्वेश्चन आते रहते हैं कि ये कैसे बनाते हैं, क्या डालते हैं जो मार्केट में इतने फूले फूले भटूरे बनते हैं, नरम भी होते हैं और खाने में बहुत टेस्टी लगता है। यहाँ पर देखिए, छोले को मैं रात में ही भिगा के रख ली हूँ और अगर सुबह में भटूरा बनाना है तो प्रिपरेशन आपको रात में ही करना होगा मैदे का। तो यहाँ पर डेढ़ कप जो भी कटोरी से आप ले रहे हैं मैदा, उसी से सूजी डेढ़ कप ले लीजिएगा। यहाँ पे मैं दही के जगह पे छाछ डाल रही हूँ, छाछ थोड़ा खट्टा डालिएगा और दही भी थोड़ा खट्टा डालिएगा। दही अगर डालना है तो आप उतना ही डालें ताकि इसमें लिक्विड बन जाए, उससे ज़्यादा नहीं डालना है। उतना ही मैं छाछ डाली हूँ। देखिए यहाँ पे गाढ़ा लिक्विड बन गया है। अब इसे मैं मिक्सी जार छोटे वाले में डालूंगी जिसमें आप मसाला पीसते हैं। इसको एकदम बारीक हमें कर लेना है। तो बारीक में बारीक सूजी भी है और थोड़ा सा पीसने से और बारीक हो गया है। तो इसको इसी तरह से प्रोसेस में आपको कर लेना है। जितनी क्वांटिटी बनाना है उसी हिसाब से मेजरमेंट एकदम सही रखिएगा। थोड़ा सा रेस्ट करने के लिए सूजी रख दिए हैं। अब चलते हैं छोले के तरफ। और यहाँ पर छोले में थोड़ा सा टमाटर, हरी मिर्च सब कुकर में मैं डाल रही हूँ और कुछ मतलब कि मसाले भी, जैसे कसूरी मेथी भी आप डाल दें, काला नमक, वाइट नमक थोड़ा थोड़ा सभी डाल दें। और काला नमक से बहुत अच्छा टेस्ट भी आएगा, खुशबू भी आएगा। उसके बाद एक चम्मच आपको देसी घी डालना है। देसी घी डालने से छोले एकदम अच्छे से सॉफ्ट, नरम एकदम रहेंगे। और यहाँ पर देखिए थोड़ा सा बेकिंग सोडा भी डाल दी हूँ। ये ऑनलाइन या मार्केट में भी इन्फ्यूज करने वाला ये जाली का मिल रहा है। अगर ये नहीं है कोई बात नहीं है, आप वाइट कपड़े ले लें। चाय पत्ती लेना है आपको। और गरम मसाले में बड़ी इलायची दो, थोड़ा सा दालचीनी, चार पाँच लौंग और थोड़ा सा काली मिर्च और छोटी इलायची दो। इसी तरह से आपको लेना है गरम मसाले। और उसको मैं थोड़ा सा दरदरा कर लूँगी ताकि इसका सारा फ्लेवर हमारे छोले में आ जाए और अलग से गरम मसाला डालने की कोई ज़रूरत ना पड़े। काली मिर्च भी चार पांच ले ली हूँ, सबको आप कूट ले अच्छे से। यहाँ पर मैं कूट ली हूँ और उसी में इन्फ्यूज करने वाले जाली में मैं इसको डाल रही हूँ। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप वाइट कपड़े में इसको बांध कर छोले में डाल दें और कलरफुल कपड़ा नहीं लेंगे क्योंकि उसका कलर आपके छोले में आ जाएगा, तो वाइट सफ़ेद कपड़े ही लें। इसको देखिए पैक कर दी हूँ मैं। ये बर्तन की दुकान पे भी बड़ा आसानी से मिल जाता है, सभी जगह आजकल मिल रहा है। अगर आपके पास नहीं है तो वाइट कॉटन का कपड़ा आप ले लें और उसको छोले में डालना है। डालकर एक डेढ़ गिलास पानी डालना है। छोले के थोड़ा सा ऊपर पानी रखें ताकि छोला उबलने के बाद सटे ना। और उसके बाद बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, बस उतना ही डालना है जितना में अच्छे से छोले उबल जाए। पाँच छः सीटी लगाएं, छोले को अच्छे से उबाल लें। मैदा को चार कप मैं मैदा ली हूँ, डेढ़ कप मैं सूजी ली हूँ। जिससे आप मैदा ले रहे हैं उसी से सूजी नापेंगे, मेजरमेंट एकदम सही रखना है। और यहाँ पर देखिए चार कप मैं यहाँ पर मैदा ले चुकी हूँ। उसके बाद उसमें एक चम्मच चीनी डालें, आधा चम्मच या वन फोर्थ आप नमक डालें, बेकिंग सोडा भी वन फोर्थ आप डालें। सारे को डालकर आपको मिक्स कर लेना है और सूजी और मट्ठा जो छाछ थी उसका घोल को आपको डालना है। पानी मैं बिल्कुल नहीं डालूंगी क्योंकि अगर आप दही डाल रहे हैं तो दही गाढ़ा होता है तो आप पानी डाल सकते हैं। छाछ में ही आपको ये बनाना लेना है। अगर छाछ नहीं है तो घर में दही है, थोड़ा सा खट्टा ही डालिएगा, छाछ भी खट्टा ही है, उसको मैं डाल रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए सबको डालकर अच्छे से आपको गूंद लेना है। अगर इसके बाद भी आपको लगता है कि इसमें पानी की ज़रूरत है तो उस जगह पे मैं छाछ ही डालूँगी, पानी बिल्कुल नहीं डालूंगी। और आपको कड़ा डो बनाना है। दो चम्मच देखिए यहाँ पे छाछ मैं डाल रही हूँ और इसमें ये अच्छे से गूंद जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए ये जब आपको सुबह में बनाना है तो शाम को ही ये आटा को तैयार करके आपको रख लेना है। अब जब आटा गूंद जाए तो आपको दो मिनट तक ऐसे ही पटकते रहना है ताकि ये एकदम लूज हो जाए, ढीला हो जाए और एकदम इसका प्रोसेस एकदम अच्छे से हो जाए। थोड़ा सा एक चम्मच तेल डालें, फिर उसको मिक्स करें और इसी तरह से थोड़ी देर और पटके। चार पाँच मिनट आप पटकेंगे, ये एकदम आटा एकदम सॉफ्ट होने लगता है, खुलने लगता है और अच्छे से इसका डो तैयार हो जाता है। मार्केट में भी यही प्रोसेस करते हैं। उसके बाद देखिए ये सॉफ्ट एकदम डो बन गया है। अब इसको एकदम अच्छे से चिकना करके रख लें, थोड़ा सा तेल ऊपर से लगा लेना है और इसको पाँच छः घंटा के लिए आपको रखना है। तो अगर सुबह में chola bhatura बनाना है तो रात में ही ये प्रोसेस करके आप रख सकते हैं। अगर शाम को बनाना है तो सुबह में आप करके रख लीजिए। एयर टाइट कोई भी डब्बे में या कैसरोल में थोड़ा सा तेल लगा के आप इसको बंद कर दें और मैं इसको माइक्रो ओवन में पाँच छः घंटा के लिए, आठ घंटा के लिए भी आप रख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं रख दी हूँ और उसके बाद छोले की तरफ चलते हैं।
छोले एकदम अच्छे से उबल गए हैं, पक गए हैं। अब मैं इसको निकालूंगी और इसको, इसका जो भी अंदर का चाय पत्ती है, मसाले हैं, सब आपको फेंक देना है। छोले एकदम अच्छे से देखिए सॉफ्ट हो गए हैं, अच्छे से पक गए हैं। अब इसे ज़्यादा आप मत पकाइएगा क्योंकि वो टूटने लगेगा। इसके मसाले के लिए, ग्रेवी के लिए तीन मैं यहाँ पे टमाटर ली हूँ। एक टमाटर मैं उसमें कट कर ली थी। थोड़ा सा जीरा मैं भून रही हूँ, जीरा पाउडर डालना है तो ज़्यादा ही मैं भून के रख रही हूँ। तो आप इसको रोस्ट कर ले, रोस्ट करके मिक्सी में या खलबट्टा में आप इसका पाउडर बनाकर रख लें। उसी कढ़ाई में मैं तेल डाली हूँ, रिफाइंड ऑयल। उसके बाद थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा हींग डालें। जब जीरा हल्का सा ब्राउन होने लगे तब आप हरी मिर्च और अदरक का जो दरदरा कूट के मैं बनाई हूँ पेस्ट, उसको डाल दी हूँ। हल्का सा उसको ब्राउन होने दें। उसके बाद उसमें थोड़ा सा टमाटर प्यूरी डाल दें। जो टमाटर मैं काट कर प्यूरी बनाई थी उसको डाल दी हूँ। डालकर आप अच्छे से इसको भूनें। थोड़ी देर भूनने के बाद अब इसमें आप छोला मसाला डाल दें। मार्केट में जो छोले मसाला आता है दो चम्मच डालें, अपनी क्वांटिटी के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैं यहाँ पे दो चम्मच ही डाल रही हूँ। और यहाँ पे लाल मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें थोड़ा सा, और काली मिर्च का हल्का सा पाउडर डाल दें। बस थोड़ा थोड़ा सब डालना है और उसको अच्छे से आप मसाले को भुनें। खूब अच्छे से मसाले जब भुन जाएंगे ना, उसके बाद आप इसमें थोड़ा सा अदरक लंबा कटा हुआ और हरी मिर्च मैं डाल रही हूँ, इसको आप डाल दीजिए क्योंकि ये बिना लहसुन प्याज का है तो इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। कसूरी मेथी को थोड़ा सा हल्का सा यहाँ भी रगड़ के डाल देना है और उसके बाद मसाले को खूब अच्छे से भुनना है। खूब अच्छे से जब मसाले भुन जाएंगे तो उसमें काला नमक, अगर नमक कम है तो वाइट नमक, दोनों नमक आप मिलाइएगा। और छोले उबलते समय ही वाइट नमक मैं अच्छे से डाली थी तो अब इसमें डालने की ज़रूरत नहीं है, तो आप अपने हिसाब से टेस्ट करके देख लेंगे, उसी हिसाब से नमक डालेंगे, मगर काला नमक ज़रूर डालिएगा। उसमें मसाला जब भुन जाए तो छोले को आपको डाल देना है। थोड़ी देर आप उसको चलाएं और जितना ग्रेवी रखना है उसी हिसाब से आपको पानी डालना है। अगर ग्रेवी पतला चाहिए तो ज़्यादा पानी डालिएगा, क्योंकि भटूरे में छोले एकदम गाढ़ा ही खाया जाता है, तो इसलिए मैं ज़्यादा पानी नहीं डालूंगी, थोड़ा सा मैं पानी डाली हूँ। उसके बाद उसमें भुने हुए जीरे का पाउडर डाल दें और थोड़ी देर आप इसको पाँच छः मिनट उबाल लें। जब ये अच्छे से उबलने लगे तो अब आपका ये छोला एकदम रेडी हो गया है। बिना लहसुन प्याज का सात्विक छोला बनकर तैयार हो गया है। लोहे के कढ़ाई में या कास्ट आयरन में जब भी आप खाना बनाएं, बनाकर तुरंत आप इसको खाली कर लें, क्योंकि बहुत देर रहने से बहुत काला भी हो जाता है और उसका टेस्ट भी थोड़ा बहुत ज़्यादा ये हो जाता है आयरन आयरन, तो आप जल्दी से खाली कर लेंगे तो सही रहेगा। उसके बाद एक तड़का लगाते हैं। छोला तो आपका रेडी हो गया है, मगर ये तड़का लगाने से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा छोले में। तो थोड़ा सा घी ले लें, थोड़ा सा अदरक का स्लाइस मैं बचा के रखी थी और मिर्च का, और वो डालना है। थोड़ा सा वो हल्का सा ब्राउन हो तो कश्मीरी लाल मिर्च डालकर ये आपको तड़का छोले में लगा लेना है। तो छोले में ये तड़का लगाने से बहुत अच्छी खुशबू आने लगी है घी का, और ये छोला एकदम मार्केट जैसा बनकर आपका तैयार हो गया है। अभी ये ठंडा होगा ना तो और भी गाढ़ा होगा, अभी तो बहुत गर्म है ये, तो ये बहुत ही मतलब कि अच्छे से बन गया है। देखिए खड़े खड़े छोले हैं और कलर भी बड़ा सुंदर आया है, एकदम मार्केट जैसा। मार्केट में एकदम ब्लैक देखते हैं ना, उसी तरह से बनता है। अब यहाँ पर देखिए आटा भी एकदम रेडी हो गया है। छः सात घंटे में एकदम ये फूल जाते हैं, सॉफ्ट भी है एकदम। इसी तरह से आपको सॉफ्ट एकदम डो रखना है, तो ज़्यादा ढीला मत रखिएगा, नहीं तो ये बहुत ही गीला हो जाएगा। अब यहाँ पर आप लोई जितना भी बनाना है, हाथ में तेल लगाते हुए लोई अपना कट कर लें, कट करके आप रखते जाएं। अब क्या करना है, तेल उधर गरम करने के लिए रख दें और यहाँ पर लोई को थोड़ा सा चिकना कर लें तेल लगाकर, और चकले पे आपको बेल लेना है। चकले पे जब भी आप बेलेंगे, थोड़ा सा छोटा है तो आप उठा उठा के घुमा लेंगे, थोड़ा सा अगर बड़ा होगा ना तो हाथ से उठाना बंद कर दीजिएगा। अगर आपको ज़रूरत पड़ेगा तो चकले से घुमा घुमा के चारों तरफ से आप बेल लेंगे, क्योंकि एक बार उठाएंगे तो ये सुकड़ जाता है और आपस में और छोटा होने लगता है। तो अब इसे उठाना नहीं है, तेल अच्छे से लगाएं और उसको एकदम चारों तरफ से घुमाकर चकले को इसको बेलना है, ताकि आपका मतलब कि भटूरा एकदम अच्छे से बने। इसको तलने के लिए आपको बड़ा सा कढ़ाई लेना है। मेरे पास लोहे का छोटा सा ही कढ़ाई था तो मैं उसी में डाल रही हूँ, मगर आप इससे भी बड़ा बनाना चाहते हैं तो आप बड़ा कढ़ाई लीजिए, तेल अच्छे से डालिए और ये डालते ही एकदम फूलने लगते हैं बिना कुछ किए। हाँ, एक चीज़ का ध्यान रखना है, एकदम तेज़ आंच पर इसको फुलाएंगे, कम में लो रखेंगे गैस में तो तेल भी ज़्यादा लेगा और ये मतलब कि अच्छे से फूलेंगे नहीं। तो इस तरह के अगर क्रिस्पी बनाना है तो इस तरह से बनाएं, अपने मनपसंद डार्क करें, ब्राउन या लाइट करें, जैसा आपको खाने का मन करे वैसा ही आप बनाएं। और देखिए मैं दोबारा इसको बेल के दिखा रही हूँ। बेलना <clears throat> से आप एकदम चारों तरफ स्प्रेड करें और घुमाना होगा तो चकले को घुमाएंगे। यहाँ मैं दोबारा डाली हूँ, इसको थोड़ा सा लाइट बनाऊंगी क्योंकि किसी को लाइट पसंद होता है, किसी को डार्क पसंद है। दोनों मैं बना के आपको दिखा रही हूँ। बस फटाक से देखिए उलट दीजिए और दोनों तरफ से देखिए एकदम ये बन गया है अच्छे से। अब ये देखिए एक सेकंड में भटूरे एकदम फूल कर एकदम तैयार हो जाते हैं और आपका मन भी बहुत खुश होगा क्योंकि इतनी मेहनत के बाद अगर कुछ चीज़ें अच्छी बनती हैं ना तो बहुत अच्छा लगता है। अब यहाँ चलते हैं प्लेटिंग के तरफ। यहाँ पर बस छोले भी एकदम देखिए ठंडा होने से जम गया है और अब इसमें थोड़ा सा प्याज डाल दें, कोई भी मिक्स अचार हो या आपके पास वो भी चलेगा। और अपना मनपसंद कोई भी अचार प्याज के साथ ये भटूरे बहुत ही अच्छे लगते हैं। घर में अगर थोड़ी सी मेहनत से बनता है तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि बाहर का तेल का कोई पता नहीं होता है कि कितनी बार वो यूज किया हुआ तेल होता है और इससे हमारे शरीर में बहुत नुकसान होता है। तो दोनों कलर में मैं भटूरे छान कर आपको दिखा दी हूँ। अब इसे तोड़ के भी मैं दिखाऊंगी। अंदर से एकदम जालीदार बना है जैसे मार्केट में बनता है। कभी यकीन नहीं हो तो आप खाने जाएंगे तो ये आप ऐसे करके खोल के देखेंगे, एकदम सेम ऐसा ही जालीदार बनता है और वो लोग भी ऐसे ही प्रोसेस करता है। तो फिर अगर जब भी भटूरे खाना हो थोड़ा सा मेहनत करें और घर में ऐसा ही भटूरा बनाकर रखें, क्योंकि ये बहुत ही सिंपल है रेसिपी और बहुत ही आसान है। अगर मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए तो लाइक कर दे, शेयर कर दे और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।